लोग क्या सपने देख रहे हैं, क्या लोगों ने सोचा था जब आठ साल पहले मोदी सरकार को चुना था। आज आके हर व्यक्ति ये कह रहा है कि साहब हमसे चूक हो गई, आज हमारी कोई सुनने वाला नहीं है, न महंगाई कम हो रही है। कल की शाम की कॉर्नर मीटिंग में देखा होगा, जब सिलेंडर की बात उठी तो निश्चित रूप से लोगों ने कहा 400 के कम में सिलेंडर था, अब 1100 से ऊपर सिलेंडर हो रहा है। चाहे तेल की बात हो, कहीं-कहीं जो राज्य सरकार से संबंधित उनको उम्मीदें हैं वो पूरी हो रही हैं, वो धन्यवाद भी दे रहे हैं, और कहीं जो उनकी पूरी नहीं हो रही है उनके लिए वो बात भी करते हैं कि हमारी मानना है कि हमें ऐसा राजस्थान की गवर्नेंस चाहिए। तो हम लोगों को भी एक मार्गदर्शन मिलता है और हमने तय किया है कि इस Bharat Jodo Yatra के बाद में इन जो तमाम बिंदु हमारे सामने आए हैं, चाहे व्यक्तिगत हो चाहे वो सबको साथ लेकर के हो, उनके ऊपर पूरी एक सेमिनार करेंगे, पूरी वर्कशॉप करेंगे, सबको साथ लेकर के कैसे हम उनको आने वाले बजट में या आने वाले समय में हम पूरा कर सकें, ये इसके ऊपर हमारा फोकस रहेगा। क्योंकि जब राहुल जी सबकी सुनकर के और जब उनका भाव होता है कि बताइए भैया इसमें क्या कर सकते हैं, तो ऐसा लगता है कि एक परिवार का मुखिया कंधे पे हाथ रख के ये कह रहा है कि तुम अकेले नहीं हो, हम तुम्हारे साथ में हैं, congress पार्टी तुम्हारे साथ में है, congress पार्टी की सरकार और कार्यकर्ता तुम्हारे साथ में है। तो एक खुशी के आंसू के साथ में वो वापस अपने घर में उस यात्रा को छोड़ करके जाता है। तो ऐसा जो अनुभव है मेरे जीवन का, मेरे जीवन का इससे बड़ा कोई मेरे लिए कोई एक तरीके से तोहफा नहीं हो सकता कि मैं प्रदेश अध्यक्ष हूं, हमारे नेता Rahul Gandhi जी Bharat Jodo Yatra कर रहे हैं। मैं कभी जीवन में ज्यादा पैदल नहीं चला Jai Ram Ramesh साहब, लेकिन मैंने एक संकल्प लिया है कि जब राहुल जी सैंतीस सौ किलोमीटर इस देश को जोड़ने के लिए चल सकते हैं, तो govind dotasra किसी भी कीमत में ये इक्कीस तारीख तक, जब तक मैं झंडा हरियाणा को नहीं दे दूंगा तब तक मैं चलूंगा।